दिल्ली के च्छतरपुर्व इस्ति शनी धाम में मंदिर के संस्थापक दाती महराज उर्फ मदनलाल पर दुशकर्म के आरोप में शिकंजा कस्ता जा रहा है दिल्ली क्राइम ब्रांच के टीम शनी वार को दुशकर्म पीडिता के साथ रास्तान के पाली जिले में सोजत रोड इसित आलावास गाओं के मदनलाल के एक और आश्रम पर पहुंजी पीडिता ने दाती मदनलाल पर इस आश्रम में भी दुशकर्म करने के आरोप लगाए हैं जानकरी के नुसार टीम दिल्ली से सर्च वारण लेकर शनीवार दोपैर बाद पीडिता को लेकर तीन गाड़ियों में आश्रम पहुँची दुशकर्म के आरोपों से पहले यहां रोजाना हजारों की संख्या में लोगों का आवा गमन बताया जाता है लेकिन शनीवार को आश्रम पूरी तरह सुनसान नजर आया यहां पीडिता ने अपने साथ वोई दुशकर्म की घटना से समन्देते सानों को चिन्नित किया और पीडिता के बताये सानों पर टीम ने तलाशी ली सूतरों ने बताये कि पीडिता के कहने पर आश्रम में से दो कमरे खुलवा कर फुरेंसिक एक्सपर्ट के जरिये कुछ सबूत जुटाने का प्रयास किया गया इस दोराँ टीम ने आश्रम में रहने वाले लोगों से भी पूश्टाश की गोर तलबे की हाली एक महिला ने दिल्ली के फत्यपुरी बेरी थाने में दाती उर्फ मदन पर दुश कर्म का मामला धर्ज कराया था मामले की जान दिल्ली क्राइम ब्राच को सोपी गई है